हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं liv 52 और liv 52 DS के जो भी टैबलेट्स और जो ये सिरप्स है इनके बारे में आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगी। इसके अंदर के क्या कॉम्पोजिशन है, दोनों में क्या डिफरेंस है, इसके अलावा क्या फ़ायदे हैं इन टैबलेट्स और सिरप्स को जब आप यूज़ करते हो तो उसके बारे में बात करेंगे। इसके अलावा क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं, कितना डोज में आपको लेना चाहिए और क्या सही तरीका है इसका यूज़ करने का, तो कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। बात कर लेते हैं जो ये liv 52 है और liv 52 DS है, चाहे वो ये टैबलेट हो या सिरप हो, दोनों में सेम कॉम्पोजिशन है और ये जो DS वाले हैं इन दोनों में सेम कॉम्पोजिशन है। डिफरेंस क्या है, चाहे वो सिरप हो चाहे वो टैबलेट हो, दोनों में पहला डिफरेंस ये है कि जितने भी liv 52 के अंदर आपको कॉम्पोजिशन देखने को मिलेंगे वो DS के अंदर डबल अमाउंट में प्रेजेंट देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं इसके फ़ायदे और इसके अंदर के कॉम्पोजिशन के बारे में। तो यहाँ पे आप कॉम्पोजिशन देख ही सकते हो, मैं आपको वन बाई वन बता दूंगा, एक एक कॉम्पोजिशन के बारे में बात करेंगे, उनका क्या फ़ायदा है। तो जो लोग भी इस टैबलेट का यूज़ करते हैं, इसका पहला तो यूज़ होता है हेपेटाइटिस के लिए। हेपेटाइटिस यानी जो आपका लीवर होता है उसमें स्वेलिंग आ जाता है, यानी इन्फ्लामेशन होने की वजह से होता है लीवर में, तो इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। और इसके अंदर आपको हिमसरा जो कि पहला ही कॉम्पोजिशन है देखने को मिलता है, वो ठीक करने का काम करता है जो आपके लीवर में इन्फ्लामेशन हुआ है। इसके अलावा इनका यूज़ किया जाता है, चाहे वो सिरप हो चाहे वो टैबलेट हो, दोनों को ही यूज़ किया जाता है फैटी लीवर में। फैटी लीवर को ठीक करने के लिए इसके अंदर आपको अर्जुना देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये अर्जुना का काम है कि जो आपका लीवर फैटी हुआ पड़ा है उसको कम करने के लिए। इसके अलावा जो जॉन्डिस है, अगेन लीवर में सूजन हो जाता है और क्योंकि बिलीरुबिन का लेवल हाई हो जाता है, तो इसके अंदर आपको कसानी देखने को मिलता है। ये कसानी जो है वही यही काम करता है कि जॉन्डिस से राहत दिलाता है, ठीक करने का काम करता है। जो आपका लीवर है स्वेल हो चुका है उसको रिड्यूस करता है। इसके अलावा इन जो टैबलेट और सिरप है इनका यूज़ किया जाता है जो आपके लीवर के अंदर टॉक्सिन्स जमा हो चुके हैं। अब टॉक्सिन्स क्या होते हैं, जैसे कि आप बाहर का फास्ट फूड खाते हो, जैसे बर्गर, चाउमीन, मोमोज, ये सब खाने की वजह से हमारे लीवर में ना टॉक्सिन जमा हो जाते हैं जो कि अच्छे नहीं होते हैं। तो ये इसके अंदर जो आपको देखने को मिलेगा कशा मर्दा, ये जो कशा मर्दा आप देख रहे हो, इसका काम है कि जो भी टॉक्सिन जमा है लीवर के अंदर हार्मफुल, उसको हटा देने के लिए, क्लियर कर देने के लिए और हमारे लीवर को एकदम हेल्थी रखे। तो मेन यहाँ पे आप लिव क्यों सुन रहे हो, बिकॉज ये लीवर के लिए है, मेन फोकस इनका लीवर पे है। लीवर के अलावा और भी काम है, जैसे हिमसरा जो था वो हेपेटाइटिस के अलावा डाइजेस्टिव डिसऑर्डर को भी ठीक करता है। तो इस तरीके से अभी और भी हम बात करेंगे। इसके अलावा जो है इम्प्रूव करता है डाइजेशन को, यानी जो आप खाते पीते हो तो जो हमारा डाइजेशन होता है ना वो ठीक नहीं रहता, तो उसको ये सिरप और जो ये टैबलेट है ये ठीक करते हैं, बिकॉज इसके अंदर बिरंजासिपा है। अब यहाँ पे बिरंजासिपा देख रहे हो, ये जो कि सेवन्थ नंबर पे है। इसका काम है कि जो आपका डाइजेशन है उसको ठीक करे। इसके अलावा जो अल्कोहल पीने की वजह से जो लीवर डैमेज हो जाता है उसको ठीक करने के लिए यहाँ पे मंदूर भस्मा है, जो कि थर्ड नंबर पे आप देख सकते हो। ये मंदूर भस्मा जो है वो यही काम करता है कि लीवर जो डैमेज होने की वजह से, अल्कोहल पीने की वजह से डैमेज हो चुका है, उसको रिकवर करे। इसके अलावा इसके अंदर एक और जो लास्ट में आप देख सकते हो यहाँ पे झाबुका। झाबुका का काम यही है कि आपको कॉन्स्टिपेशन है, जैसे स्टूल जो है वो एकदम टाइट होता है, तो उसको कॉन्स्टिपेशन से राहत दिलाता है, जिसकी वजह से आप वॉशरूम एकदम क्लियरली अच्छे से कर पाओ। तो ये तो हो गए इसके फ़ायदे, और इसके अंदर हर एक कॉम्पोजिशन का हमने देख लिया कि क्या-क्या बेनिफिट है, किसमें कौन सा जो है वो काम आता है कॉम्पोजिशन। अब बात कर लेते हैं कि जो है वो डोज के लिए कि कितने डोज में देना चाहिए, और ये भी है कि इसका यूज़ किया जाता है वेट गेन करने के लिए, बिकॉज जो है एपेटाइट को आपका ठीक कर रहा है, एपेटाइट ठीक करेगा तो आपको भूख लगने लगेगी। एपेटाइट वो कंडीशन होता है जिसमें आपको भूख नहीं लगता है, तो ये Syrup या टैबलेट खाने की वजह से आपको भूख भी लगेगी, और जिसकी वजह से जो है अगर आप खाना पीना खाने लग गए तो वेट गेन भी होगा आपका। तो आपको जो है चाहे वो टैबलेट हो चाहे वो Syrup हो, टू टाइम्स यूज़ करना है, दोनों को ही आपको यूज़ करना है, लेकिन डॉक्टर की सलाह से आपको यूज़ करना है कि डॉक्टर जो है वो आपको सलाह करेगा कि आपको liv 52 लेना है या liv 52 DS की आपको ज़रूरत है, तो उनसे डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें, और दोनों को ही टू टाइम डॉक्टर जो है वो प्रिस्क्राइब करता है। और जो Syrup है, टैबलेट तो हमें पता है कि खाने के बाद यूज़ करें, बट जो Syrup है इसको अगर हम बात करें तो फाइव फाइव एम एल आपको यूज़ करना है सुबह और रात को। तो खाने से पहले अगर आप यूज़ कर रहे हो तो बेटर है, बिकॉज जो ये सब सिरप्स होते हैं वो सब खाने से पहले यूज़ करने से बेटर होता है। बट ये नहीं कि एकदम आप खाली पेट हो, हल्का फुल्का मतलब जैसे कि कुछ भी थोड़ा बहुत खाए हुए हो उसके बाद इसको खा लो, मतलब खाना खाने से पहले। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। और साथ ही हम जो साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलेगा, वैसे तो साइड इफ़ेक्ट बहुत कम लोगों को देखने को मिलता है, जैसे कि एलर्जिक रिएक्शन हो गया, वो बहुत रेयर कंडीशन होता है, किसी किसी को देखने को मिलता है कि स्किन पे लाल धब्बे हो गए और जो है वो उल्टी जैसा यानी जी मचलाना, ये बस इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं, वो भी किसी किसी में। बट मोस्टली लोग जो है वो यूज़ करते हैं, जिम वाले यूज़ करते हैं, नॉर्मल जो लोग हैं वो यूज़ करते हैं अपने लीवर को, अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक रखने के लिए। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हमारे चैनल पर आती रहेगी।